नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी अड़ा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिए हमें आल्सो वैरिफाइड एडुकेटर अनकैडमी, तो आप मुझे अनकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमंत मिसर सर्च के लिए आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे मैं SSE और रेल्वे एक्जाम के लिए पूरा एक एक जो प्रिवेस यर क्वेस्टन आए, एक एक क्वेस्टन लेके पूरा डिटेल एनालिसिस किया हूँ, आपको एक एक ऑप्शन का मीनिंग वहाँ पे लेशन में चूट गया था, उसके बाद टाइप 16, 17, 18 और ये क्वेस्टन बहुत इंपोर्टेंट है, 21, तो ये पूरा हम कॉंसेट करने वाले हैं, अगर आपको ये लेशन पसंद आए, ये वीडियो हमारा पसंद आए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किर लिज तो इससे क्या होगा, जो भी मैं वीडियो नया और हाँ, एक कम और साथ में सेयर कर दीजेगा, तो जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे, उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंद मिलना लगेगा, और वैसे भी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, ये वीडियो और जादा से जादा लोग हमारी चैनल के साथ, जो आपका हमारी पूरी एक फैमिली है, इस्टडी एड़ा फैमिली के साथ जोड़ सके, तो देखेते हैं पहला टाइप क्या है, देखें ऐसे टाइप में जनरली क्या होता है, कि जो मेन बीच का वर्ड होता है, वो किसी के स्क्वाइर होगा, क्यूब होगा, स्क्वाइर रूट होगा, मिल्स वर्गमूल होगा, घनमूल होगा, या वर्ग होगा, या घन होगा, तो यहाँ पर अगर देखें, तो ध्यान से देखें, यह 25 है, यह 18 है, दोनों को घटाएंगे, तो कितना आ जाएगा, 7, और यह 30 है, 8 आएगा 37 और 45 ये भी 8 आएगा और ये जो है 8 का square है इसी तरह अगर यहाँ पे भी देखें तो ये 26 और 32 का difference कितना आ रहा है 26, 34, 32, 32, 6 आएगा तो मतलब ये तो 6 का difference है अब यहाँ पे भी हमको कोई ऐसा number रखना है जो इसे 22 में से अगर घटाएं तो difference 6 आए तो क्या हो सकता है 28 हो सकता है 22, 6, 28 या 16 भी तो हो सकता है अब option चेक करते हैं तो देखें हमारी पास option तो दोनों है तो अब क्या हुआ अब देखते हैं actually follow क्या कर रहा है तो ध्यान से देखिए यहाँ 25 में से 18 नीचे जो है क्या है छोटा डेचीट है और यहाँ पर देखिए 37 और 30 को compare किजे तो ऊपर क्या है छोटी है 54 और 46 को compare किजे तो 46 छोटा है 45 और 37 को compare किजे तो 37 छोटा है तो यहाँ ऊपर क्या जाएगा छोटा तो answer कौन सा सही हो जाएगा बी 16 तो ऐसे question मैं इसलिए लिया हूँ कि आप इस बात का paper में जरूर ध्यान रखें नहीं तो आपका गलत जरूर होगा इस बात की guarantee अगर इसके previous वीडियो जो यहाँ ibox के पास मिल जाएगा या आपको description box में भी उसके link मिल जाएगा वो जाके वहाँ से देख सकता है देखी यह बहुत अच्छा question है इसमें देखे कैसे चल ला है यहाँ ऐसे multiply करते हुए चल ला है यह जो आपका anti-clockwise चल ला है 7 गुडे 2, 7 दुना 14 यहाँ पर लिख दीजे ठेक है उसके बाद देखे 2 गुडे 15 कितना आएगा 30 उसके बाद 15 गुडे 9 कितना आएगा 15 नवा कितना होता है 135 तो यहाँ पर आना चाहिए 135 लेकिन अभी हम confirm नहीं है 9 गुडे 7 कितना आएगा 63 मतलब अब हम confirm हो गए है कि यहाँ पर option 3 होगा 135 next question देखते है next type 17 यहाँ पर देखे ऐसे जो फीगर रहते हैं यहाँ पर क्या होता है maximum time या तो गुड़ा होगा या भाग होगा या आपका square होगा या cube होगा जैसे यहाँ पर क्या चलता है यहाँ गुड़ा चलता है एक गुड़े दो, दो, दो गुड़े दो, चार, चार गुड़े दो, आठ, आठ गुड़े चार कितना? 32, option number 3 सही हो गया next type पे चलते है, type 18, देखे इसमें दो तरह का question बनता है, या तो इसको पूरा जोड़ के चारु संख्या जोड़ के अंदर लिख दिया जाता है या चारु संख्या को जोड़ के जो भी आता है, उसका square cube करके लिखते है, या तो इनका गुड़ा करते है, या तो इनको गुड़ा करके cross जोड़ते है, ये 4-5 तरीके होते हैं, तो यहाँ पे कौन सा तरीका यूज किया गया है, हम यह देखते हैं, तो यहाँ पे दिखें, 7 into 5 किया गया है, तो 7 गुड़े 5 कितना होगा, आपका 35, और फिर 4 into 4 किया गया है, तो 4 गुड़े 4 कितना होगा, 16, इसको जब जोड देंगे आप, तो कितना जाएगा, देखे 6, 5, 11, 51, तो यहां पर भी आई करेंगे, 4 गुड़े 3 कितना होगा, 12, 5 गुड़े 5 कितना होगा, 25, हमारा एंसर कितना होगा, 37, next type देखते हैं, देखे, इसमें जो है, आपको A, B, C, और D का value बताना है, क्या होगा, तो ऐसे question को हम कैसे निकालेंगे, देखे, जो line पूरी हो, जिसमें भी कोई सब्द नहीं हो, जैसे इस line में देखे, A, B, D है, इसमें C है, तो इन दोनों के ignore कर दीजे, अब आपके पच्छी दो line, तो इनको पूरा जोड़िये क्या आता है, अगर आप जोड़ते हैं, देखे, 2, 2, 4, 4, 3, 7, 9, 7, 16, और 2, 2, 4, 1, 5, 16, इधर जोड़िये कितना आता है, 7, 5, 12, 12, 4, 16, 6, और ये कितना हो गया, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, तो इन दोनों line, जब जोड़ने पे total कितना आ रहा है, 66 आ रहा है, ठीक है, तो हम ये guess कर सकते है, कि ये भी line total जोड़ने पे, 6, 6 आना चाहिए, तो हम अब इस line को देखते क्या है, 18 प्लस 16 प्लस 13, इनको आप add कीज़े, तो कितना आएगा, 7, 47 आएगा, तो अब इसको हम क्या करेंगे, 66 में से 47 घटा दें, हमें C की value पता चल जाएगी, तो देखिए, 66 से 47 घटा आएगे, तो कितना आएगा, 17 और 9, 3, 20 और 6, 26, 6, 2, 80 लगा है, 2, 1, 3, 2, 5, 1, 6, बिल्कुल 66 आएगा है, तो अब हमें ये समझ में आगे है, कि ये भी value 66 आएगी, ये भी value 66 आएगी, सभी को किधर से भी जोड़ी, 66 आएगी, और C की value हमें पता चल गया, 19, option मिलाते हैं, अब इन तीनों को चेक करते हैं, हमें सब की value नहीं है, ये नहीं के जल्दी जल्दी हम जो है, ABD की value निकाल दे, तो हम कैसे चेक करेंगे, हम बताते हैं कैसे चेक करते हैं, देखे, option 2 और option 4, अगर ध्यान से देखे, तो यहाँ पे A की value same है, 21, 21, और option 3 में कितनी है, 11 है, तो पहले हम option A की value find कर लेते हैं, तो A की value क्या होगा, 18, 15 और 12 जोड देंगे, और उसको किस में से 66 से घटा देंगे, तो ये कितना आएगा, 45, और 66 में से 45 जाएगा, तो आपके कितना आएगा, 21, ठीक है, तो ये बात तो अब हमारी clear हो गए, कि option 3 नहीं होगा, बस अब यहाँ पे आप जो है, B, A, C, D, दोनों में से जिसकी भी value निकालना चाहिए, जो value आपकी clear हो, उसकी निकाल लेजे, आपको एक अंक बज गया, ऐसे कभी कार क्या हमें फायदा होता है, कि हमें ज़्यादा नहीं निकालना पड़ता है, यहाँ पे तो इन्होंने सबका निकलवा लिया, तो 2 और 4 में देख लेते हैं, option कौन सही होगा, B की value निकालते हैं, यहाँ पे देखे, 7, 6 कितना होता है, और 2 कितना होता है, 15, और यह देखे, कि आपको यह चीज जरूर याद रखनी चाहिए, ABCD का नंबर, अब देखते हैं यहाँ पे कैसे बढ़ा, यहाँ से A से E जा रहा है, तो देखे, A यह point है, आपका E A point है, कितना बढ़ा है, 4, plus 4 हो रहा है, फिर E से I जा रहा है, E से I यहाँ पे कितना है, देखे, यह 9 है, तो 5 प्लस 4 हो रहा है, फिर I से M जा रहा है, M कितना है, 9 प्लस 4, देखे, 1 प्लस 4, 5, 5 प्लस 4, 9, 9 प्लस 4, कितना हुआ आपका 13, तो M प्लस 13 प्लस 4, कितना होगा, 17, मतलब यहाँ पर क्या होना चाहिए क्यूँ प्रॉस चेक करने के लिए हम देख लेते हैं 17 प्लस 4 कितना होगा 21 यू है यहाँ पर यू है तो हमारा option number जो है 2 सही हो जाएगा जो हमारा सही answer होगा वो क्या होगा क्यू होगा तो यह कुछ question थे हासा करता हूँ कि आपको पसंद आया होंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो यह सारे वीडियो देख सकते हैं जो मैं यहाँ पर आपको link share कर दाओ यह सब बहुत सारे important वीडियो है और कल से फिर मैं online test start करने वाला हूँ तो अब एक बाद नीचे time जरूर comment किजेगा कि कौन सा better time रहेगा online test के लिए